नमस्कार, मैं प्रिया धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव तारीखों का ऐलान हो चुका है। इन पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव परिणामों का प्रभाव इस साल जुलाई में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव पर पड़ेगा। इतना ही नहीं, इन विधानसभा चुनाव परिणाम का प्रभाव उन्नीस राज्यसभा सीटों पर भी पड़ेगा। इसका कारण यह है कि इन्हीं पाँच में से तीन राज्यों की उन्नीस सीटें खाली होने वाली हैं। दरअसल हाल ही में चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश समेत पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव की घोषणा कर दी है। देश भर में एक बार फिर से कोरोना की बेलगाम होती रफ्तार के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड 19 की स्थिति को लेकर आज बैठक बुलाई थी। यह बैठक दिल्ली में रविवार शाम साढ़े चार बजे आयोजित की गई थी। बता दें कि देश में आज कोरोना के करीब एक लाख साठ हजार नए केस आए हैं और एक्टिव केस में एक बार फिर से उछाल देखा गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक बीते दो सौ चौबीस दिनों बाद देश में कोरोना के दैनिक मामले डेढ़ लाख के पार हुए हैं। बांग्लादेश की टीम टेस्ट सीरीज जीतने के लिए काफी कड़ी मेहनत कर रही है, लेकिन इन सब के बीच ये मैदान पर अपनी गलतियों की वजह से सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रही है। पहला पोस्ट मैच आठ विकेट से जीतने के बाद बांग्लादेश के खिलाड़ियों ने एलबीडब्ल्यू के लिए डीआरएस लेकर खुद का मजाक बनवाया था, क्योंकि बल्लेबाज रॉस टेलर ने उस गेंद को अपने बल्ले से खेला था। रविवार को दूसरे टेस्ट में भी ऐसा ही कुछ देखने को मिला। मेहमान टीम ने फील्डिंग करते वक्त गलती की और बल्लेबाज विल यंग को सिर्फ एक गेंद पर सात रन दे दिए। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने पिछले महीने पास हुए एक प्रस्ताव ने भारत की बेचैनी बढ़ा दी है। हालाँकि भारत ने उस वक्त खुद भी इस प्रस्ताव का समर्थन किया था। असल में इस प्रस्ताव में तालिबान को मानवता के आधार पर प्रतिबंधों से छूट देने की बात कही गई है। वहीं रूस और चीन तालिबान सरकार के साथ संबंधों में उदारवादी शर्तों की तरफ देख रहा है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक रिजोल्यूशन दो हजार छह सौ पंद्रह बाईस दिसंबर को पास हुआ है। इससे तालिबान को अपनी धरती पर आतंकियों को बचाने के सवाल से बचने की सहूलियत मिलती है। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक साथ ही human rights, gender and monetary rights समेत तमाम सवालों से वो बच सकता है। बिहार के मधेपुरा में 11 बार कोरोना की वैक्सीन लगवाने का दावा करके चर्चा में आए ब्रह्मदेव मंडल मुसीबत में फंस गए हैं। उनके खिलाफ पुलिस ने एफआईआर दर्ज की है। पुरैनी के एसएचओ ने कहा है कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पुरैनी ने ब्रह्मदेव मंडल के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई थी। मामले की जांच चल रही है। मधेपुरा जिले में रहने वाले चौरासी साल के ब्रह्मदेव ने ग्यारह बार कोरोना का टीका लगाया था। बुजुर्ग ने बारहवीं बार भी टीका लगवाने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हुए। कोरोना का साया अब देश की सर्वोच्च अदालत सुप्रीम कोर्ट के जजों तक पहुँच गया है। सुप्रीम कोर्ट के चार मौजूदा जज कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए हैं। इससे पहले गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट के दो जज कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। इसके अलावा रजिस्ट्री के करीब 150 कर्मचारी भी या तो पॉजिटिव है या फिर आइसोलेशन में है। इसके पहले संसद के करीब 400 कर्मचारी, सुरक्षाकर्मी भी कोरोना संक्रमित पाए जा चुके हैं। साउथ फिल्म इंडस्ट्री के कई बड़े नाम सामने आए हैं जो हाल के दिनों में कोरोना से संक्रमित हुए हैं। महेश बाबू, लक्ष्मी मांचू, त्रिशा कृष्णन और प्रियदर्शन का कोविड 19 टेस्ट पॉजिटिव पाया गया था। अब खबर है कि बाहुबली के में कटप्पा का रोल करने वाले अभिनेता सत्यराज कोरोना से संक्रमित होने के बाद चेन्नई के एक अस्पताल में भर्ती हैं। कोरोना होने के बाद वो घर पर ही क्वारंटीन में थे। उन्हें छह जनवरी को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है।
पाकिस्तान अपनी आदत से बाज नहीं आ रहा है। पोरबंदर में भारतीय तटरक्षकों ने रविवार को 10 पाकिस्तानियों को भारतीय जलसीमा में पकड़ा है और यह सब तब हुआ जब तटरक्षक जहाज़ अंकित ने शनिवार रात अरब सागर में अपने ऑपरेशन के दौरान एक पाकिस्तानी नाव यासीन को पकड़ा है। इस नाव में चालक दल के साथ दस पाकिस्तानी सवार थे। दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि तेज़ी से बढ़ता कोरोना संक्रमण चिंता का विषय है, लेकिन इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। दिल्ली में शनिवार को बीस हज़ार कोरोना मरीज़ आए हैं, लेकिन दिल्ली में अस्पतालों में मरीजों की संख्या पंद्रह हज़ार एक सौ है, जबकि बीते साल सात मई को जब बीस हज़ार केस आए थे तो अस्पताल में मरीजों की संख्या कई गुना ज़्यादा थी। अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि मेरे पास बहुत से सवाल आ रहे हैं कि क्या दिल्ली में लॉकडाउन लगने जा रहा है, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अभी सरकार ने इस पर कोई फैसला नहीं किया है। भारतीय सलामी बल्लेबाज मयंक अग्रवाल को न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ में शानदार प्रदर्शन के चलते दिसंबर महीने के लिए ICC player of the month award के लिए नामित किया गया है। मयंक के अलावा भारतीय मूल के ही स्पिनर न्यूजीलैंड के स्पिनर एजाज पटेल और ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क को भी इस अवार्ड के लिए नामित किया गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अध्यक्ष शहबाज शरीफ ने इमरान खान की पार्टी द्वारा लिए गए विदेशी चंदे की जानकारी छुपाने के लिए प्रधानमंत्री से इस्तीफा मांगा है। आपको बता दें कि कुछ दिनों से ये मुद्दा पाकिस्तान के राजनीतिक गलियारों में छाया हुआ है। इसकी वजह दरअसल वो रिपोर्ट है जो कुछ समय पहले ही चुनाव आयोग को सौंपी गई थी, जिसको हाल ही में जारी किया गया है। कोरोना वायरस के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। कोरोना वायरस के बढ़ते केस के बाद अब राज्य सरकारों ने गाइडलाइन जारी की है। राज्य सरकार ने जिलावार भी कई तरह के नए नियम बनाए हैं और कई तरह की पाबंदियाँ भी लगाई है। तमिलनाडु में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच आज चेन्नई में संपूर्ण लॉकडाउन लगाया गया है। वहीं अन्य राज्य सरकार की तरफ़ से प्रदेश में नाइट कर्फ्यू, स्कूल कॉलेज बंद, वर्क स्पेस को आधा करना, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में यात्रियों की सीमित संख्या करने जैसे कई कदम उठाए गए हैं। दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी गूगल ने आज शिक्षिका और फेमिनिस्ट फातिमा शेख के एक सौ इक्यावनवें जन्मदिन पर खास डूडल बनाया है। फातिमा शेख भारत की पहली मुस्लिम महिला शिक्षिका थी। उन्होंने मुस्लिम महिलाओं के लिए बहुत काम किया था। फातिमा शेख ने सन 1848 में समाज सुधारक ज्योतिराव और सावित्रीबाई फूले के साथ मिलकर एक पुस्तकालय की स्थापना की थी, जो लड़कियों के लिए था। विभिन्न डाकघर योजनाओं के तहत India पोस्ट पेमेंट्स बैंक बचत खाता धारक अपने घरों में बैठकर ही आराम से सुकन्या समृद्धि खाते, आवर्ती जमा, सामान्य भविष्य निधि में पैसा ट्रांसफ़र जैसे बुनियादी काम कर सकते हैं। इन योजनाओं के प्रीमियम भरने सहित तमाम काम आईपीपीबी मोबाइल ऐप के माध्यम से किए जा सकते हैं। आईपीपीबी ऐप से कोई भी खाता धारक आसानी से अपना बैलेंस चेक कर सकता है, पैसा ट्रांसफ़र कर सकता है और अन्य वित्तीय लेन देन कर सकता है, जिसके लिए उन्हें पहले डाकघर जाना पड़ता था। बंगाल में कोरोना वायरस और इसके नए स्वरूप ओमिक्रोन के मामलों में हर दिन तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इसके मद्देनजर अब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का भी बंगाल दौरा रद्द कर दिया गया है। प्रदेश भाजपा के एक वरिष्ठ नेता ने यह जानकारी दी। अमित शाह इसी महीने बंगाल के दौरे पर आने वाले थे। इससे पहले भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी अपना दौरा रद्द कर चुके हैं। श्रीलंका क्रिकेट ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने वाले खिलाड़ियों के लिए नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। नए दिशा निर्देश के अनुसार खिलाड़ियों को रिटायरमेंट से तीन महीने पहले एलएलसी को नोटिस देना होगा। ईएसपीएन क्रिक इन्फो ने इसकी जानकारी दी है। इसके अलावा विदेशी फ्रेंचाइजी टूर्नामेंट में खेलने के लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के लिए छह महीने का इंतज़ार करना होगा। श्रीलंका प्रीमियर लीग में खेलने के लिए श्रीलंका के खिलाड़ियों को अब एक सीजन में कम से कम अस्सी प्रतिशत घरेलू मैच खेलने होंगे।
केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा कक्षा 10 और कक्षा बारहवीं के साल 2021-22 की बोर्ड परीक्षाओं के अंतर्गत नवंबर दिसंबर 2021 के दौरान विभिन्न तारीखों पर आयोजित की गई पहले चरण यानी टर्म वन परीक्षाओं के नतीजों पर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। बोर्ड के अधिकारियों से प्राप्त जानकारी के अनुसार सीबीएसई टर्म वन रिज़ल्ट 2021-22 की घोषणा जनवरी 2022 के आखिरी सप्ताह के दौरान की जा सकती है। यूपी चुनाव 2022 मेरठ में विधानसभा चुनाव के दौरान चप्पे चप्पे पर अर्धसैनिक बल की तैनाती की जाएगी। कप्तान के कई विधानसभा को अति संवेदनशील बताते हुए अर्धसैनिक बल की 90 कंपनी मांगी है। इनमें 9000 से ज़्यादा जवान होंगे। सभी जवान को पोलिंग सेंटर पर ही रखा जाएगा ताकि कोई भी कानून हाथ में लेने की कोशिश न करे। अर्धसैनिक बलों के ठहरने के लिए पच्चीस कॉलेज में व्यवस्था की गई है। देश में कोरोना का कहर दिन भर बढ़ता जा रहा है। बीते 24 घंटे में कोरोना के एक लाख उनसठ हज़ार छह सौ बत्तीस नए केस सामने आए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटे में चालीस हज़ार आठ सौ तिरसठ कोरोना मरीज़ ठीक हुए हैं और तीन सौ सत्ताईस लोगों की जान चली गई है। इसी के साथ देश में पॉजिटिविटी दर भी अब दस दशमलव दो एक फ़ीसदी पर आ गई है। अब कोरोना के कुल एक्टिव मामलों की संख्या पांच लाख नब्बे हज़ार छह सौ ग्यारह हो गई है। कोरोना से ठीक होने वालों की बात करें तो यहाँ आंकड़ा तीन करोड़ चौवालीस लाख तिरपन हज़ार छह सौ तीन पर पहुँच गया है। देश भर में कुल जान गंवाने वालों की संख्या चार लाख तिरासी हज़ार सात सौ नब्बे हो गई है। गुरु गोबिंद सिंह की आज तीन सौ पचपनवीं जयंती है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों को बधाई दी है और कहा है कि गुरु का जीवन और संदेश लाखों लोगों को शक्ति देता है। आपको बता दें कि गुरु गोबिंद की जयंती को प्रकाश पर्व के रूप में मनाया जाता है। आज के शुभ अवसर पर प्रधानमंत्री ने अपने बिहार के पटना दौरे की कुछ तस्वीरें भी साझा की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर लोगों को श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के प्रकाश पर्व पर बधाई दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बीते दिन अपने ट्वीट में यह कहा है कि जो कोरोना वैक्सीन की दो डोज ले चुके हैं, वो किसी भी वैक्सीनेशन सेंटर पर अपॉइंटमेंट लेकर या सीधे ही जा सकते हैं। 25 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया कि हेल्थ वर्कर, फ्रंटलाइन वर्कर और सीनियर सिटीजन के लिए कोरोना वैक्सीन के तीसरे डोज की प्रक्रिया की शुरुआत 10 जनवरी से की जाएगी। महाराष्ट्र में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। इन गाइडलाइन के तहत आज यानी कि 9 जनवरी रविवार रात 12 बजे से नए कठोर प्रतिबंध लागू किए गए हैं। रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू लागू किया गया है। सुबह 5 बजे से रात 11 बजे तक धारा एक लागू रहेगी, यानी कि दिन में एक साथ एक जगह पर पांच या उससे अधिक लोग एकत्र नहीं हो सकते हैं। विद्या बालन ने अपने करियर में कुछ शानदार किरदार निभाए हैं, जिन्हें आज भी याद किया जाता है। इन्हें निभाए किरदारों में से एक है 2007 में रिलीज हुई अक्षय कुमार की फ़िल्म भूल भुलैया में मंजुलिका का किरदार। इस किरदार में विद्या ने अपनी पूरी जान डाल दी थी। इस फ़िल्म में उनके किरदार की सभी ने तारीफ़ भी की थी। ये एक तरफ़ से उनके बेहतरीन परफॉर्मेंस में से एक थी। अब ये कंफर्म हो गया है कि विद्या बालन ही इस आइकॉनिक रोल के लिए भूल भुलैया दो में वापसी करने वाली है। झारखंड में कोरोना का मामला लगातार बढ़ रहा है। हालाँकि राहत की बात यह है कि ज़्यादातर संक्रमितों में गंभीर लक्षण नहीं मिल रहे हैं। बड़ी संख्या में मरीजों को अस्पताल जाने की नौबत नहीं आई है। सामान्य लक्षण होने की वजह से इस समय सोलह कोरोना संक्रमित होम आइसोलेशन में है। वहीं ग्यारह सौ सिम्टोमेटिक संक्रमितों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। आठ जनवरी की शाम पांच बजे तक पूरे राज्य में कोरोना के सत्रह हजार दो सौ छह एक्टिव केस थे। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले योगी सरकार ने शिक्षा के क्षेत्र में एक और बड़ी राहत का ऐलान किया है। सरकार ने इस साल भी स्कूल फीस न बढ़ाने का फैसला किया है। कोरोना के चलते आर्थिक तंगी से जूझ रहे पेरेंट्स के लिए योगी सरकार के इस फैसले से काफी मदद मिलेगी। प्रदेश में ये तीसरी साल है जब स्कूल फीस में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। बीते दिन महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन आनंद महिंद्रा से ट्विटर पर एक यूजर ने सकुचाते हुए पूछा कि मुझे पता है कि वो एक बेवकूफी भरा सवाल है, लेकिन फिर भी पूछता हूं, आप पंजाबी हैं सर? इस पर महिंद्रा ने जवाब दिया, ये बेवकूफी भरा सवाल नहीं है, लेकिन मेरा सीधा जवाब है कि मैं भारतीय हूं। आनंद महिंद्रा के इस जवाब को कई यूजर ने लाइक किया है। बिहार के किशोर उम्र के बच्चे रोजगार मांगने में सबसे आगे हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पर पंजीकृत बिहार के बेरोजगारों में सबसे अधिक प्रतिशत 18 वर्ष से कम उम्र वालों की है। हालांकि संख्या के लिहाज से देखें तो रोजगार मांगने वालों की संख्या सबसे अधिक 25 से 34 वर्ष वाले युवा की है। एनसीएस पोर्टल पर इकतीस दिसंबर तक बिहार के तेरह लाख साठ हजार नौ सौ बावन बेरोजगारों ने पंजीकरण करवाया है। जातिगत जनगणना को लेकर जगदानंद सिंह और उपेंद्र कुशवाहा के बयानों से भाजपा और जदयू के बीच बढ़ती खाई को पाटने के लिए जदयू के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बेहद करीबी वशिष्ठ नारायण सिंह सामने आए हैं। वशिष्ठ नारायण सिंह ने राजद के ऑफर को सिरे से खारिज करते हुए कहा है कि जदयू को भाजपा के साथ अटूट संबंध है और राजद के साथ जाने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में बारिश ने मौसम में बदलाव लाया है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से लेकर राजस्थान के सीकर तक सर्दी का सितम बढ़ गया है। जहां दिल्ली में आज बारिश हो रही है, वहीं झारखंड, बिहार, यूपी सहित कई राज्यों में बारिश के आसार है। दिल्ली एनसीआर में रविवार सुबह से बारिश जारी है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राधे प्रकाश गेमिंग, नेहा सिंह, रघुनाथ प्रसाद, ब्रजेश कुमार, उखली यादव, साहिब, जितेंद्र ठाकुर, मुजस्सम किंग, बबलू कुमार, राजीव कुमार, दीनानाथ रॉय। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की, और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए लॉकडाउन लगा देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।